आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए आज बनाने जा रहे हैं modak. गणेश चतुर्थी आ गई है तो ये modak बनाना तो बनता है। इसमें ना घी है, ना चीनी, ना गुड़। शुगर फ्री modak आप बना के खा सकते हैं। तो सबसे पहले ले लेते हूँ एक कटोरी मूंगफली। तो मूंगफली देखिए पहले से भून की और छिलके हटा के फिर आपको ले लेना है। इसका पीस की एक पाउडर बना लेते हैं। तो मिक्सी को लगातार नहीं चलाना है, बीच बीच में रोक के प्लस पे चलाना है। इसमें डाल देती हूँ आधी कटोरी या चम्मच से देखे तो तीन चम्मच नारियल का बुरादा। और अब यहाँ ले लेती हूँ खजूर। तो इसमें से ये बीज हटा देते हैं, जो गीले वाले खजूर आते हैं ये खजूर है। तो मीठे के लिए देखिए इसमें चीनी, गुड़, घी कुछ यूज में नहीं ले रही हूँ। ना इसमें घी डलेगा, ना इसमें गुड़ चीनी। शुगर फ्री ये आप मिठाई बना के तैयारी कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी बनेगी। खजूर डाल के फिर आपको पीस लेना है, तब भी आपको मिक्सी को लगातार नहीं चलानी है, प्लस पे चलानी है। जैसे रोक की एक बार चलाया, एक बार रोक ली, इस तरीके से आपको चलाना है। यहाँ मैंने modak बनाने के लिए मोल्ड लिया है, इसमें घी लगा लेती हूँ। घी बस एक बार लगाना है, अच्छे से मैंने घी लगा लिया है। और ये भी आप इसमें मैंने घी नहीं डाला है, फिर भी देखिए आप हाथों से भी ये modak बना सकते हैं। जैसे मैंने हाथों से बांध रही हूँ तो बहुत ही अच्छे से ये बन रहा है। तो आप लड्डू, modak कुछ भी आप बना सकते हैं, पर इस तरीके से एक बार modak ज़रूर बनाइए। मैंने modak मोल्ड में डाल लिया और फिर ऊपर से इसमें दो मैंने किशमिश डाली है ड्राई फ्रूट की जगह। आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं या आप स्किप भी कर सकते हैं। ये modak इतने अच्छे हैं कि आप एक बार बना लोगे तो आपका बार-बार मन करेगा। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी भी है। तो इस तरीके से देखिए कितना प्यारा modak बना है और इस तरीके से सारे modak बना के तैयारी कर लेती हूँ। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, क्योंकि जो भी शुगर फ्री खाना चाहता है, कोई शुगर नहीं खाता है, गुड़ नहीं खाना है, मीठा नहीं खाना है, वो भी ये modak बना के और गणेश चतुर्थी पर एंजॉय कर सकता है, खा सकता है, ये मिठाई ज़रूर खा सकता है वो। तो इस तरीके से मैं आपको एक modak और बना के दिखा देती हूँ। और आपको अभी तक मेरे चैनल को आपने Subscribe नहीं किया है तो सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को Subscribe कीजिए, सपोर्ट कीजिए मुझे भी, और पास में लगी bell icon को ज़रूर प्रेस कीजिए, उसको भी आप दबा दीजिए। तो पास में लगी bell icon को आप, उस घंटे को आप दबा दोगे तो जब भी मैं वीडियो डालूँगी, नई कोई भी चीज़ आएगी तो उसकी आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगी कि इस चैनल पे ये चीज़ नई डाली है। तो इस तरीके से देखिए सारे modak बना के तैयारी कर लेती हूँ।
आपको ये modak, ये रेसिपी कैसी लगी मुझे एक Comment करके ज़रूर बताइए। और बनाने में कितना टाइम लगता है इसमें, केवल तीन मिनटों में ये modak बनके तैयारी हो गया। जैसे आपने पहले से मूंगफली को सेक के रखा है तो तीन मिनटों में ये बनके तैयारी हो जाता है। तो इस तरीके से आप भी बनाइए, एंजॉय कीजिए, एक Comment ज़रूर कीजिए।